नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study पर। साथियों, आज है 5 मार्च 2024 और आज एसएससी जीडी का पेपर था जिसका 2nd Shift का पेपर छूट चुका है। आज की इस वीडियो में आज 2nd Shift में पूछे गए सभी क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो जो साथी लोग आज 2nd Shift में पेपर देकर आए हैं वो तो मिला लीजिएगा कि आपने जो आंसर किया है सेंटर में वो सही है या गलत है, और जिनका पेपर अभी आने वाले दिनों में होने वाला है उनके लिए रामबाण क्लास है, क्योंकि साथियों हर शिफ्ट में क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। तो साथियों आपको पहले बता दें कि आज का जो पहले शिफ्ट में पेपर हुआ था और अभी जो 2nd Shift में पेपर हुआ है, इसमें जीएस का जो लेवल है ना वो थोड़ा टफ देखने को मिला है पहले शिफ्ट के मुकाबले, ठीक है। बाकी सब कुछ ठीक है। चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि आज के 2nd Shift में पूछे गए हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है क्लास को एक लाइक कर दीजिए, क्लास अगर पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, और आपका पेपर अब कब है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन। जैसे कि आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा गया था 2nd Shift में कि 2018 एशियन गेम्स में भारत का ध्वजवाहक कौन था, यानी 2018 में जो एशियन गेम्स हुआ था उसमें भारत की ओर से ध्वजवाहक कौन था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता नीरज चोपड़ा, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। याद रखिएगा 2018 के एशियन गेम्स में भारत का ध्वजवाहक कौन था, तो नीरज चोपड़ा। अगर आप लोगों ने आंसर किया तो बिल्कुल सही है। आपसे आने वाले शिफ्ट में यह पूछा जा सकता है कि 2022 के एशियन गेम्स में भारत के ध्वजवाहक कौन थे, तो याद रखना पी आर रिजेश, है ना। देखिए ये भारत के एक हॉकी खिलाड़ी हैं पी आर रिजेश, जिन्होंने 2022 के एशियन गेम्स में भारत की ओर से ध्वजवाहक किया था, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि इनमें से किस नृत्यांगना को सबसे कम उम्र में पद्म भूषण मिला था, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका सोनल मानसिंह हो जाता, ठीक है। किस नृत्यांगना को सबसे कम उम्र में पद्म भूषण, पद्म भूषण मिला था, तो सोनल मानसिंह, जिनको 2003 में पद्म भूषण दिया गया था। सोनल मानसिंह की बात करें तो ये भारतनाट्यम और ओडिसी नृत्य दोनों ही नृत्य शैली की गुरु हैं, याद रखिएगा। सोनल मानसिंह भारतनाट्यम और ओडिसी दोनों ही नृत्य की गुरु हैं। आपसे यह भी पूछा जा सकता है आने वाले शिफ्टों में कि सोनल मानसिंह का संबंध किससे है, तो याद रखिएगा भारतनाट्यम और ओडिसी दोनों से ही। अगला एक क्वेश्चन आपसे यह पूछा था 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदू जनसंख्या वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही थी, यानी 2001, देखिए 2001 से 2011 के बीच में हिंदू जनसंख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई थी ये आपसे पूछा था, तो करेक्ट आंसर हो जाता 16.76%, है ना, 16.76% इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता।
आगे एक क्वेश्चन ये पूछा था, जनगणना में लिंगानुपात किस प्रकार से निकाला जाता है? ये क्वेश्चन पहले भी पूछा था, आज फिर से पूछा है। सिंपल क्वेश्चन है। देखिए हम लिंग अनुपात कैसे निकालते हैं साथियों, प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, ठीक है। जैसे कि भारत का जो लिंगानुपात है वो साथियों कितना है, 943। देखिए प्रति 1000 पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं, तो 943। लिंग अनुपात की बात करें तो अगर आपसे पेपर में पूछे कि भारत का 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य का लिंगानुपात सबसे अधिक है, तो याद रखिएगा केरल का। और अगर पूछे 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम है, तो फिर क्या आंसर करोगे, हरियाणा का, याद रखना। आगे देखिए, आगे एक क्वेश्चन ये पूछा था, असद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो आसानी से आप लोगों ने रुद्र वीणा किया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन तो मैंने पढ़ाए हैं, ये सारा टॉपिक मैंने 2.0 में कराया है। तो भाई असद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो साथियों रुद्रवीर, रुद्रवीणा, ये रुद्रवीणा बजाने में महारत थे। आगे देखिए, आगे एक क्वेश्चन आपसे पोंगल से पूछा था और डायरेक्ट आपसे ये नहीं पूछा था कि पोंगल किस राज्य का त्योहार है, तो, तो आप आसानी से बना देते तमिलनाडु। और साथियों पोंगल के समय कौन सा एक और त्योहार किया जाता है, अगर ऐसा पूछे तो जल्लीकट्टू। लेकिन आज आपसे पूछा था दूसरे तरह से, पोंगल त्योहार किस खेती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, इस प्रकार से पूछा था। तो देखिए पोंगल का जो त्योहार है ये खास तौर पे चावल और गन्ना, गन्ना, गन्ना है ना, गन्ना यानी एक शुगर कैन जिसको बोलते हैं, गन्ना, गन्ना के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। देखिए आपको इसके बारे में बता दें क्योंकि आने वाले शिफ्ट में पूछ सक, पूछा जा सकता है। देखिए इस दिन पोंगल नामक एक विशेष प्रकार की खीर बनाई जाती है जो मिट्टी के बर्तन में नए धान से तैयार चावल, मूंग दाल और गुड़ से बनती है। पोंगल त्योहार होने के बाद सूर्य देव की विशेष पूजा की जाती है। तो अगर आपसे पूछे कभी भी कि पोंगल त्योहार में किस देवता की पूजा होती है, तो सूर्य देव की, और उन्हें प्रसाद रूप में यह पोंगल व गन्ना, गन्ना अर्पण किया जाता है। तो गन्ना तो दिया हुआ था, आपको चावल बताना था, चावल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। ठीक है, आगे देखिए, आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य औद्योगिक, देखिए औद्योगिकीकरण था या भारी उद्योग को, भारी उद्योगों को बढ़ावा देना था या भारी उद्योगों की स्थापना करना था? तो याद रखिएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 में शुरू हुई थी जो कि 1961 तक चली थी। ठीक है, आसानी से आप लोगों ने सही किया होगा। अगला एक क्वेश्चन और था पंचवर्षीय योजना से, आपसे यह पूछा था कि पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान विकास दर का लक्ष्य कितना था। तो देखिए पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान, दौरान जो है वार्षिक औसत विकास दर का लक्ष्य जो है 2.1% रखा गया था। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आपका 2.1% हो जाता। और याद रखना ये तो लक्ष्य था, लेकिन कितना हासिल हुआ था तो 3.61%, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए, और अगर आपसे पूछे साथियों आने वाले शिफ्टों में कि पहली पंचवर्षीय योजना का मॉडल क्या था, क्योंकि तीन चार बार अभी तक पूछ चुका है, तो याद रखना हेरोड डोमर मॉडल, ठीक है। आगे देखिए, आगे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि 1771 में कौन सा बैंक स्थापित हुआ था? तो साथियों देखिए 1771 में सबसे पहला बैंक स्थापित हुआ था भारत का, और वो था बैंक ऑफ हिंदुस्तान। क्या था? Bank of Hindustan. कई सारे ऑप्शंस दिए हुए थे, बैंक ऑफ मद्रास, ठीक है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान, तो बैंक ऑफ मद्रास तो 1880 में हुआ था। यहां पर जो है ना बैंक ऑफ हिंदुस्तान यहां आपका करेक्ट आंसर हो जाता, जो कि 1771 में स्थापित हुआ था और भारत का यह पहला बैंक था, यह भी याद रखना। देखिए एक क्वेश्चन ये था कि 322 ईसा पूर्व में किस साम्राज्य की स्थापना हुई थी? 321-22 ईसा पूर्व में किस साम्राज्य की स्थापना हुई थी? तो भाई मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई थी। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। और अगर आपसे पूछे मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे तो याद रखिएगा बृहद्रथ। बृहद्रथ जो है ये भाई मौर्य वंश के अंतिम शासक थे। चलिए आगे बढ़ेंगे और आगे एक क्वेश्चन आपसे करंट अफेयर्स का ये पूछा था कि वर्तमान में राष्ट्रीय उप सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो देखिए वर्तमान में राजेंद्र राजेंद्र जी के बाद जो है साथियों विक्रम मिस्री को बनाया गया था, जो कि अब तक है। तो देखिए वर्तमान में राष्ट्रीय उप सुरक्षा उप सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो विक्रम मिस्री। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका विक्रम मिस्री हो जाता। और याद रखना वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो अजीत डोभाल। अजीत डोभाल जी वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, लेकिन आपसे पूछा था वर्तमान में राष्ट्रीय उप सुरक्षा सलाहकार कौन है, तो उप सुरक्षा सलाहकार आपके विक्रम मिस्री जी हैं। तो विक्रम मिस्री यहां आपका करेक्ट आंसर होता। एक क्वेश्चन संविधान से था, यह था कि आत्म दोषारोपण का संबंध संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो भाई आत्म दोषारोपण का संबंध जो है साथियों ये अनुच्छेद 20 में बताया गया है, जो कि मौलिक अधिकार है। क्या है ये? तो भाई ये मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार। आप देखिए मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक में वर्णित है, तो ये अनुच्छेद 20 है, तो ये 12 से 35 के अंतर्गत ही आता है, यानी एक मौलिक अधिकार है। तो याद रखिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन आपको जो भी दिया हुआ था अनुच्छेद 20 इसका करेक्ट आंसर हो जाता। और अगर आपसे पूछा था कि आत्म दोषारोपण का संबंध किससे है, ऑप्शन में अगर मौलिक अधिकार दिया हुआ था तो मौलिक अधिकार करेक्ट आंसर हो जाता। आगे देखिए एक क्वेश्चन था लक्ष्मी लाडली योजना, ठीक है, या फिर लाडली लाडली लक्ष्मी योजना भी इसको बोला जाता है। तो लाडली लक्ष्मी योजना 2023 में 2023 में किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो साथियों इसका तो करेक्ट आंसर आपका मध्य प्रदेश हो जाता। I hope साथियों आप सभी ने करेक्ट किया होगा। साथियों आप लोग क्लास को अगर लाइक नहीं किए तो जरूर कर देना। देखिए क्वेश्चन बहुत ही मतलब डीप पूछा था, क्वेश्चन ये था कि रेसलिंग में खिलाड़ियों को तीन अंक कब दिया जाता है? ये बहुत ही अंदर वाला क्वेश्चन था, काफी सारे बच्चों का बच्चों से नहीं बना होगा। तो देखिए, रेसलिंग में खिलाड़ियों को तीन अंक कब दिया जाता है? यदि एक खिलाड़ी अपनी कमर के स्तर से ऊपर उठाते हुए विरोधी को नीचे लाने में सक्षम होता है तो उसे तीन अंक दिया जाता है। खड़े रहते हुए टेक डाउन पूरा करने से पहले अपने विरोधी को उनकी पीठ, पीठ पर नीचे लाते हुए अगर पटक दिया जाता है, यानी जमीन स्तर से उठाकर उसको अपने कमर से ऊपर उठाकर अगर पटक दिया जाता है नीचे कुश्ती में, तो उस खिलाड़ी को जो है ना तीन अंक दिया जाता है। तो I hope इस प्रकार से कोई आपको ऑप्शंस जरूर दिया होगा कि ऊपर से, देखिए जमीन के ऊपर से उठाकर पटकना, इस प्रकार से कोई ऑप्शन दिया होगा जो कि आपका करेक्ट आंसर हो जाता। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे एक क्वेश्चन था साथी, इस क्वेश्चन पे डाउट है मुझे, इस क्वेश्चन पे जो है ना 99% डाउट है कि नहीं आया था। अब 1% है कि भले आया होगा क्योंकि आप ही लोगों के द्वारा बताया गया है। अगर आया था कि नहीं कमेंट बॉक्स में बता देना। ये क्वेश्चन, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो देखिए पानीपत का प्रथम युद्ध ये आपका 1526 में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। अगर आपसे पूछा था तो ये आपका आंसर होता है, अगर नहीं पूछा था तो कोई बात नहीं, क्योंकि आप ही लोगों के द्वारा बताया गया क्वेश्चन है साथियों। आगे देखिए क्वेश्चन था, निर्वाचन आयोग किस प्रकार का निकाय है? तो भाई निर्वाचन आयोग तो संवैधानिक निकाय है। देखिए निर्वाचन आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद 324 के अंतर्गत किया जाता है। देखिए निर्वाचन आयोग के बारे में अनुच्छेद 324 से लेकर अनुच्छेद 329 तक में पांच अनुच्छेदों में बताया गया है। तो भाई ये तो अनुच्छेद में बताया गया ही है, तो ये एक प्रकार का संवैधानिक निकाय होगा ना। देखिए एक क्वेश्चन था, कलरी, देखिए कलरी पयट्टू का संबंध किस राज्य से है? तो कलरी पयट्टू जो है एक युद्ध कला है, एक युद्ध कला है जो कि केरल राज्य से संबंधित है। तो साथियों आज के 2nd Shift में मुझे इतने ही क्वेश्चंस मिल पाए थे। देखिए हिंदी की बात करें तो लेवल वही था, आपसे दो पर्यायवाची पूछा जा रहा है, दो विलोम शब्द पूछा जा रहा है, तत्भव, तद्भव, तत्व, तत्सम और तद्भव से किसी शिफ्ट में एक, किसी शिफ्ट में दो पूछा जा रहा है। वाक्य शुद्धि से तीन क्वेश्चन, भाववाचक संज्ञा से एक दो क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, मुहावरे से दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एक गद्यांश आपको पूछा ही जा रहा है पांच नंबर का। ठीक है, तो यही टॉपिक है हिंदी का। बाकी मैथ और रीजनिंग में एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि नहीं बनने वाले हैं, बाकी आप सारे क्वेश्चंस बता, बना, बना ही सकते हो। ठीक है, तो साथियों आपको अगर कोई भी क्वेश्चन याद है आज के 2nd Shift में तो कमेंट बॉक्स में बताना, आपका पेपर कब है ये भी आप हमें बता देना। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तो मिलते हैं साथियों अगले क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। एक चीज़ और, डेली शाम में क्लास आता है जिसमें पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर एक ही वीडियो में करवा देते हैं, तो उनको जरूर देख लेना। और चैनल के अंदर मैंने कई सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के सेट करवाए हैं, उनको अगर आप देख कर जाते हैं तो उससे कई सारे क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में हूबहू देखने को मिलेंगे। और Xmart Study 2.0 में मैंने सारा टॉपिक करा दिया है, जिन जिन टॉपिक से अभी तक जीडी ने क्वेश्चंस पूछा है वहां से अगर पढ़कर जाते हैं तो कोई भी क्वेश्चन तो आपका नहीं छूटेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।